हे college teens, आज हम IGNOU फर्स्ट ईयर की हिस्ट्री के book that is BHIC 131 history of India from the earliest time up to century 300 CE का सेकेंड यूनिट कवर करेंगे, that is archaeology as a source and prominent archaeological sites. And ये वीडियो लेक्चर इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट है जिसमें हम introduction and archaeological sites and what they are made up of इन दोनों टॉपिक्स को स्टडी करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
यहाँ पे हमारा नेक्स्ट चैप्टर है जो कि है unit 2, archaeology as a source and prominent archaeological site. कि archaeology एक सोर्स के तौर पे हम उसको स्टडी करेंगे एंड कुछ फेमस archaeological sites को देखेंगे, जैसे कि हो गया आपका हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, धोलावीरा, मेहरगढ़, भीमबेटका एंड बहुत सारे। ये सारे फेमस archaeological sites को भी हम स्टडी करेंगे। हाँ, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव्स दिया है। ऑब्जेक्टिव्स में क्या है, फर्स्ट पॉइंट है कि indian history को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, इट मीन्स एंशिएंट टाइम को, पास्ट को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए हम archaeology को जिस तरीके से यूज़ कर रहे हैं, हम उसको एज ए सोर्स के तौर पे ले रहे हैं, तो उसका नेचर क्या है। दूसरा, archaeological sites क्या होती हैं, ये किस तरीके से बनती है, किस तरीके से फॉर्म्ड होती है। तीसरा क्या है, archaeology, archaeology जो sources है उसमें किस किस तरीके के मेथड्स होते हैं उसके फील्ड वर्क में, उसमें किस तरीके का डाटा कलेक्शन होता है। चौथा क्या है, कैसे कैसे टेक्निक्स यूज़ किए जाते हैं आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस को एग्जामिन करने के लिए, उसको जानने के लिए, उसको समझने के लिए, एंड ये हमें पास्ट के बारे में क्या बताता है। एंड पांचवा जो ऑब्जेक्टिव्स है वो ये है कि जो इंडियन सब कंटिनेंट है उसके जो भी फेमस archaeological sites हैं, पुराने एंशिएंट archaeological sites, हम उसकी स्टडी के को करेंगे, हम उसके बारे में जानेंगे, हम उसको देखेंगे। तो ये हमारे पांच ऑब्जेक्टिव्स है इस चैप्टर के। नाउ अब हम देखते हैं इंट्रोडक्शन। देखो इंट्रोडक्शन क्या है, यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो हिस्ट्री है एंड जो archaeology है, मतलब इतिहास जिसको कि हम पढ़ते हैं हमारे पास, ये जो हमारी बुक है ये हमारी इतिहास की बुक है जिसको हम स्टडी कर रहे हैं। एंड दूसरा क्या है, archaeology, जो कि हम मटेरियलिस्टिक चीज़ों की स्टडी करते हैं, जिसमें हम मटेरियलिस्टिक चीज़ों की एग्जामिन करते हैं, ज़मीन से उस चीज़ें निकालते हैं, उसको समझते हैं, तब जा कर के हम हिस्ट्री को देते हैं, तब जा कर के हम हिस्ट्री को समझने की कोशिश करते हैं। इन दोनों का जो एम है वो सेम है। सेम कैसे है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ द पास्ट, मतलब पुरानी जो भी ऐतिहासिक चीज़ें हैं, पुरानी जो भी ऐतिहासिक बातें हैं, हमारा जो एंशिएंट टाइम था उसको रिकंस्ट्रक्ट करना, उसको समझना, उसको जानना, उसकी स्टडी करना। दोनों का मोटो तो सेम है, आप दोनों को स्टडी करो, पहुंचोगे आप सेम कंक्लूजन में कि हम पास्ट के बारे में आखिर जाने क्या, यही क्वेश्चन रहेगा आपका जब आप दोनों को स्टडी करोगे तो। बट दोनों में डिफरेंस क्या है? अगर आप देखो यहाँ पे बोलोगे, देखो अगर दोनों सेम ही चीज़ है तो दोनों को एक ही नाम क्यों नहीं दिया गया? इतिहास और archaeology दोनों अलग-अलग क्यों बनाए गए? हिस्ट्री और archaeology दोनों अलग-अलग क्यों हैं? तो दोनों का जो sources है वो डिफरेंट हो जाता है। हिस्ट्री में हम सिर्फ चीज़ें पढ़ते हैं और आप बोल सकते हो कि ये सारे, अ, रिटर्न sources पे डिपेंड होता है, सारे डेटास पे डिपेंड होता है, ठीक है। बट जो archaeology है वो मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे डिपेंड करता है। देखो जो भी मटेरियल्स पुराने ज़माने के जो भी निकलते हैं एक्सकवेशंस में, खुदाई में, ज़मीन के अंदर अगर आप खोदोगे, बहुत सारे ऐसे archaeological sites हैं जो कि ज़मीन के अंदर से निकली एंड जिसमें से बहुत सारी चीज़ें हमें मिली। उसकी स्टडी करने के बाद हम किसी कंक्लूजन में पहुँचे कि हाँ पास्ट में कुछ ऐसा होता होगा, पास्ट में कुछ ऐसा होता होगा, हमारा पास्ट ऐसा था, हमारा इतिहास ऐसा था, एंशिएंट टाइम में लोग इस तरीके से यूज़ करते थे, एंशिएंट टाइम में लोग ये काम करते थे, एंशिएंट टाइम में लोग ये पहनते थे, एंशिएंट टाइम में लोग इस तरीके से रूल करते थे। तो ये सारा जो इन्फॉर्मेशन है ये हमारे archaeology से मिलती है। जो डेटाज थे, पुराने डेटाज, पुराने लिटरेरी sources जैसे कि वेदास हो गया आपका, ब्राह्मणास हो गया आपका, आपके पुराण्स हो गए, ये सारे जो बुक्स थे इनसे हमें इतिहास देखने को मिलता है। इससे हम इतिहास को कंक्लूड करते हैं एंड that is जो कि हम आज पढ़ रहे हैं अपने बुक्स में। तो हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजिकल दोनों चीज़ें हैं, बट दोनों आपकी एक ही चीज़ें हमें बताती है पास्ट के बारे में, एंशिएंट टाइम के बारे में, ठीक है। दोनों डिफरेंट कहाँ हो जाती है? उनके sources के थ्रू। नाउ जो भी मटेरियल्स हमें मिलते हैं आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस में, archaeological sites में, वो हमें एंशिएंट ह्यूमन बिहेवियर एंड उसके एक्सपीरियंसेस के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताती है कि पुराने टाइम में, एंशिएंट टाइम में लोग कैसे रहते थे, एंशिएंट टाइम में लोग क्या खाते थे, एंशिएंट टाइम में लोग क्या पहनते थे, एंशिएंट टाइम में लोग कैसे रह, मतलब किस तरीके से अपना जीवन यापन करते थे, रूल कैसे करते थे, क्योंकि धीरे धीरे तो साम्राज्य बनना चालू हो गया था, किंग्स बनने चालू हो गए थे, बड़े बड़े जो बोल सकते हो आप राज्य बनने चालू हो गए थे, किंगडम्स बनने चालू हो गए। तो ह्यूमन बिहेवियर एंड उसके एक्सपीरियंसेस के बारे में एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता है, बहुत सारी चीज़ें बताता है। आप इसको जितना खोदोगे आपको उसमें उतनी सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, ठीक है। ये जो भी चीज़ें निकलती है, मतलब आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस में आपको जो भी चीज़ें मिलती है, archaeological sites में आपको जो भी चीज़ें मिलती है, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती है, मतलब सिर्फ एक दो चीज़ें नहीं मिलती, मतलब बहुत सारी चीज़ें। सोचो पुराना मतलब पुराने टाइम का पूरा का पूरा एक साम्राज्य ज़मीन के अंदर आज हमें मिल रहा है, तो उसमें कितनी सारी चीज़ें होगी, कितनी सारी चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन उसमें से मिल सकती है। जैसे कि आपका हो गया, देखो यहाँ पे दिया गया है कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स के तौर पे, जैसे कि टूल्स हो गए, ठीक है, पत्थर वगैरह, स्टोन्स वगैरह, टूल्स मतलब औजार, जो भी औजार पुराने टाइम में यूज़ किया जाता होगा। हो सकता था कि पुराने बहुत एंशिएंट टाइम में लोग हंटिंग भी करते थे, लोग शिकार भी करते थे, शिकार करने के लिए लोग भाले, तीर, मतलब इन सारी चीज़ों का यूज़ कर सकते थे। तो वो सारे टूल्स हो गए, आपके स्ट्रक्चर्स हो गए, लोग इमारतों में रहते थे, लोग मूर्तियाँ बनवाते थे, ठीक है। जैसे कि देखोगे पुराने टाइम में भी तो लोग शहर, मतलब भाई बसता था ना, राज्य बसता था, राज्य में लोग रहते थे, बड़े बड़े साम्राज्य बनते थे, तो उसमें कुछ कुछ स्ट्रक्चर्स होंगे, ब्रिक्स होंगे, ईंटें वगैरह घर तो बनते ही थे, पॉटरी वगैरह, खाना किसमें बनाएंगे लोग, बर्तन वगैरह निकलते थे उसमें से, मेटल ऑब्जेक्ट्स लोग पहनते थे, सोने जवाहरात लोग अपने शरीर पे पहनते थे मेटल्स, ठीक है। लोग युद्ध करने जाते थे तो लोहा का कवच पहन के जाते थे, लोग भाला लेके जाते थे, लोग ढाल लेके जाते थे। तो ये सारे मेटल ऑब्जेक्ट्स, स्कल्पचर्स, मूर्तियाँ वगैरह, लोगों को शौक भी बहुत थे। लोग अपने घर को सजाने के लिए बहुत सारी चीज़ों का यूज़ करते थे, स्कल्पचर्स का यूज़ करते थे। अब देखो इतने सारा करने के लिए लोगों को क्या चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट पैसा। पैसा भी था लोगों के पास, कॉइन्स भी थे उस समय के। अब कॉइन्स तो मिल गए भाई, अब हम इतने अमीर हो गए कि हमारे पास अब कुछ बचा नहीं, अब हम भाई कुछ भी कर सकते हैं। तो लोग अब अपनी प्रशंसा में चीज़ें भी लिखवाते थे, लोग अपनी प्रशंसा में पत्थरों पे लिखवाते थे, बाकायदा इंस्क्रिप्शंस बनवाते थे। अगर किसी को आ, कोई आदेश देना हो, कोई नया रूल निकालना हो, कोई नया ऑर्डर देना हो तो लोग उसको भी लिखवाते थे। आज के टाइम में भाई व्हाइट बोर्ड है, आज के टाइम में ब्लैक बोर्ड है, आज के टाइम में सोशल मीडिया है, कुछ भी देना है हम सोशल मीडिया पे अपलोड कर देते हैं, हमको सबको पता चल जाता है। बट पुराने टाइम में ऐसा नहीं था, पुराने टाइम में कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं थी, लोग इंस्क्रिप्शंस का यूज़ करते थे, कोई भी नया ऑर्डर निकालना हो। और भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें निकलती है आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस में, archaeological sites में, आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशंस में, जिसको कि हम स्टडी करते हैं एंड हमें हमारे पास्ट के बारे में, हमारे एंशिएंट टाइम के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है। देखो ये सारी चीज़ें, ये इतना वास्ट है, ये सारी चीज़ें इतना ज़्यादा है कि अगर आप देखोगे, आप इसको स्टडी करने जाओगे तो आप मतलब करते ही रह जाओगे स्टडी। इसी तरीके से archaeology में कुछ कुछ सब डिसिप्लिन भी बनने लग गए, जैसे कि उसका कुछ कुछ पार्ट, उसके अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स। जैसे कि आप अगर ले लो एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे साइंस, हम साइंस बोलते हैं, टेंथ तक ये साइंस सिर्फ साइंस रहता है, बट इलेवन ट्वेल्थ में इस साइंस के डिफरेंट डिफरेंट ब्रांचेस बन जाते हैं, जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तीनों ब्रांचेस है। बट अगर तीनों को आप मिलाओगे तो तीनों क्या बनेगा, आपका साइंस बनेगा। आप अगर किसी को बोलोगे कि हाँ भाई मैं बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स पढ़ता हूँ तो बोलेगा हाँ भाई तो साइंस स्ट्रीम से है। उसी तरीके से archaeology के भी कुछ कुछ सब डिसिप्लिन्स बनने लगे, कुछ कुछ डिविजन्स बनने लगे, जैसे कि न्यूमिस्मेटिक एंड एपिग्राफी। ये सब इतना वास्ट टॉपिक था कि इसको अलग से पढ़ने में ही समझ आ रही थी। जैसे कि आपका कॉइन्स, इतना ज़्यादा स्टडी था कॉइन्स में, मतलब कॉइन्स के बारे में हर डिटेल हमें पता चलना चाहिए, कॉइन्स के बारे में हर डिफरेंट इंफॉर्मेशन हमें पता चलना चाहिए। पुराने टाइम से लेकर के आज के टाइम में मतलब मिलेनियम क्रॉस हो गया, इतने सारे लोग आए, इतने सारा साम्राज्य आया, इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज आए, हर लोग अपना अपना कॉइन्स लेके आए। तो सोच रहे हो कॉइन्स की स्टडी कितना वास्ट हो सकता है। उसी तरीके से फिर एपिग्राफी हो गई, इंस्क्रिप्शंस की स्टडी, हजारों तरीके की एपिग्राफी लिखवाने लोग लिखवाते थे अपने टाइम पीरियड में। कोई अपने बारे में लिखवाते थे, कोई अपने रूल्स पे लिखवाते थे, कोई अपने बिलीफ्स पे लिखवाते थे, कोई अपने ऑर्डर्स पे लिखवाते थे। तो इंस्क्रिप्शन से बहुत सारा लोग लिखवाते थे, तो उसकी भी स्टडी हो गई। ये सारे क्या है, ये सारे आपके archaeology के सब डिसिप्लिन से, मतलब डिवीजन से, आप बोल सकते हो ब्रांचेस है। आप इसको स्टडी करोगे मतलब इट मीन्स आप archaeology को ही स्टडी कर रहे हो। नाउ देखो ये सारी जो चीज़ें थी, ये सारी जो भी हमने अभी स्टडी की, जैसे कि जो भी मटेरियल्स थे हमारे पास, जो भी मटेरियल्स को हम स्टडी कर रहे हैं, जो भी मटेरियल्स खुदाई में निकलती, ये सारे मटेरियल्स ज़मीन के अंदर प्रिजर्व रखे गए हैं बहुत सालों से। मतलब समझ लो पूरा का पूरा एक साम्राज्य ज़मीन के अंदर धंस गया है एंड वो हम उसको आज के डेट में खुदाई कर रहे हैं, हम उनमें उसमें से बहुत सारी चीज़ें निकलने मतलब निकल रही है, हम उसे स्टडी कर रहे हैं। मतलब समझ लो पुराने टाइम से वो कितना अच्छे से प्रिजर्व होगा ज़मीन के अंदर। archaeology में हम इस चीज़ को स्टडी करते हैं, ये सारी जो भी रिकॉर्ड्स है ये ज़मीन के अंदर, ज़मीन के ऊपर प्रिजर्व रखी गई है। नाउ जो ह्यूमन पास्ट है, ठीक है, ठीक है, मानव का इतिहास वो दो तरीके से डिवाइडेड है, एक तो हिस्टोरिक पीरियड एंड दूसरा pre historic period.
Now historic period, देखो ये जो हिस्टोरिक पीरियड है ना, ये आज से करीबन पाँच हज़ार साल पहले से स्टार्ट हुआ है, ठीक है। एंड देन टाइम बीइंग, देखो इस पीरियड, इसको हम हिस्टोरिक पीरियड क्यों बोलते हैं, क्योंकि इस पीरियड में राइटिंग्स अवेलेबल थी। इस पीरियड्स के जो भी आपके पास टेक्सेज हैं, इस पीरियड के जो भी आपके पास लिटरेरी sources हैं वो अवेलेबल है। लोग इस पीरियड में लिखना जानते थे। इस पीरियड में जो राइटिंग थी वो डेवलप्ड होना स्टार्ट हो गई थी। एंड जैसे जैसे जो राइटिंग डेवलप होना स्टार्ट हो गई थी, लोग उसको डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से यूज़ करने भी लग गए थे, जैसे कि रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने के लिए, लिटरेरी राइटिंग्स को मेंटेन करने के लिए। हालांकि ये जो लिटरेरी पीरियड था और बोल सकते हो ये जो हिस्टोरिक पीरियड था, ये बहुत अच्छा था, बहुत ही अच्छा, लोग इसमें बहुत ज़्यादा डेवलप हुए, बट फिर भी ये सिर्फ बहुत ही कम समय के लिए था। इससे और भी ज़्यादा है ह्यूमन पास्ट जो है, जो मानव इतिहास है, जो लोग एग्जिस्ट कर रहे हैं वो हिस्टोरिक पीरियड से भी बहुत पहले से एग्जिस्ट कर रहे हैं। उस समय लोगों के पास राइटिंग्स नहीं थी, उस समय लोग कोई भी लिटरेरी sources को नहीं लिखते थे। उस समय के, उस समय का कोई भी लिटरेरी सोर्स हमारे पास प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि उस समय कोई भी लिटरेरी सोर्स लिखा ही नहीं गया, राइटिंग्स ही नहीं प्रेजेंट थी। एंड ये जो टाइम पीरियड है उसको हम बोलते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड, ठीक है। ये जो प्री हिस्टोरिक पीरियड है ये करीबन आज से हमारे, आ, आज से करीबन तीस लाख साल पहले से प्रेजेंट है। इस समय कोई भी राइटिंग्स अवेलेबल नहीं थी। इस समय का जो टाइम पीरियड था, इस समय सिर्फ लोग एग्जिस्ट करते थे। एंड अगर देखा जाए तो archaeology को इस समय की स्टडी करने में हेल्पफुल माना जाता है, क्योंकि archaeology में कोई भी बुक्स वगैरह नहीं होता, archaeology में कोई भी रि-, अ, राइटिंग को स्टडी नहीं करते, हम उसमें चीज़ों को स्टडी करते हैं, मटेरियल्स को स्टडी करते हैं। एंड मटेरियल्स चाहे वो पास्ट के हो चाहे प्रेजेंट के हो, हम उसको स्टडी कर सकते हैं। बट अगर आप बोलोगे कि लिटरेरी sources के थ्रू हम प्री हिस्टोरिक चीज़ों को स्टडी करें तो वो इम्पॉसिबल हो सकता है, वो नहीं हो सकता, क्योंकि उस समय का कोई भी लिटरेरी sources प्रेजेंट नहीं है। इसीलिए ये जो archaeology है ये बियॉन्ड ऑल रिस्ट्रिक्शंस है। इसमें आप पुरानी चीज़ों को भी स्टडी कर सकते हो, प्री हिस्टोरिक टूल्स को भी स्टडी करते हो, हिस्टोरिक टूल को भी स्टडी कर सकते हो एंड प्रेजेंट की चीज़ों को भी स्टडी कर सकते हो। That's why archaeology is the best for studying history. Okay, देखते हैं the history of archaeology. Archaeology का इतिहास क्या रहा है। देखो जो भी चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट होती ही है। उसी तरीके से archaeology का भी कंसेप्ट कहीं ना कहीं से तो आया होगा। कोई ना कोई तो ऐसा इंसान होगा जो इसके बारे में सोचा होगा, जो सोचा होगा कि हाँ archaeology जैसा भी कोई कंसेप्ट हम बनाते हैं ताकि ये हमें हेल्प कर सके हमारे पास्ट की चीज़ों को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, हमारे पास्ट की जो भी studies है उसको समझने के लिए, उसको पढ़ने के लिए, ठीक है। नाउ देखो यहाँ पे जितनी भी सोसाइटीज़ है जो भी प्रेजेंट है आज के डेट में, सबकी सोसाइटीज़ का कुछ ना कुछ तो पास्ट होता ही है। कोई भी सोसाइटी आसमान से तो आई नहीं है। जो भी सोसाइटीज़ है वो पास्ट से ही डेवलप होकर के आज ऐसे मुकाम पे पहुंचे जिसको कि हम एक मॉडर्न सोसाइटी बोल सकते हैं। तो सबका अपना है एक पास्ट है। अब कोई भी प्लेस को ले लो, कोई भी फेमस प्लेस को ले लो, आप इंडियन सब कंटिनेंट का कोई भी फेमस प्लेस को ले लो, जैसे कि मुंबई हो गया, कोलकाता हो गया,
ये जो भी जो भी प्लेसेस है इसका भी अपना एक पास्ट है। ब्रिटिश आए यहाँ पे रूल किए, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से लेकर के गए, मुगल्स आए वो रूल किए, उससे पहले मराठाज रूल किए, मतलब इसका सबका अपना एक पास्ट होता है। एंड सब सारे जो भी सोसाइटीज़ होती है इन सारे पास्ट के ऊपर ही वो एक मॉडर्न सोसाइटी बनती है। ओके नाउ तो देखो ये जो archaeology का जो ओरिजिन था वो एक्चुअली एक तरीके से एक शौक के तौर पर स्टार्ट हुआ था। शौक के तौर पे इट मीन्स देखो जो ब्रिटिश जो ब्रिटिशर्स थे उनको पुरानी चीज़ों निकालने का बहुत शौक था, वो एकदम खोद खोद के सारी चीज़ें लेके चले गए इंडिया से बाहर। इवन सिर्फ इंडिया से बाहर नहीं, बहुत सारे डिफरेंट एरियाज़ में भी all over the world British colonies थी, वहाँ से भी लोग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों, वहाँ से भी लोग जो वहाँ की जो मेन चीज़ें होती थी वहाँ से खोद करके वहाँ की जितनी भी समृद्धि थी वो सब लेके चले जाते थे। तो एक तरीके से शौक के तौर पर ये स्टार्ट हुआ था। होता क्या था कि अर्ली टाइम पीरियड में देखो जो एंशियंट चीज़ें हैं ना वो सच में बहुत लुभावना चीज़ें होती थी, मतलब लोग उसको देख कर के ही अट्रैक्ट हो जाते थे कि हाँ ये हमारे पास से जुड़ी है, ये तो सच में बहुत कमाल के। तो लोग एक तरीके से ट्रेजर हंटिंग के तौर पे इसको स्टार्ट किए थे। जो पुरानी चीज़ें थी, ब्यूटीफुल ओल्ड चीज़ें, लोग उसको रखते थे, लोग उसको एक्वायर करते थे, लोग उसको ढूंढ के निकालते थे। तो एक तरीके से ट्रेजर हंटिंग के तौर पे स्टार्ट हुई थी। देखो जो शुरुआत का जो टाइम पीरियड था, इट मीन्स बोल सकते हो आप archaeology का जो इवोल्यूशन था, मतलब जब archaeology डेवलप्ड हो रही थी तो एक जो डायनेसिस स्कॉलर थे सी जे थॉम्सन, उन्होंने एक थ्री एज सिस्टम दिया। Three age system it means कि इस तरीके से हम स्टडी कर सकते हैं पुराने एंटीक्स को, आर्टिफैक्ट्स को। ये जो थ्री एज सिस्टम है ये एक्चुअली एटीन सेवनटीन में उन्होंने दिया था। एंड ये थ्री एज सिस्टम तीन एज को डिस्क्राइब करता है हमारा stone age, bronze age and iron age. ये इसलिए निकाला गया था ताकि जो भी आर्टिफैक्ट्स है इस एज के उसको क्रोनोलॉजिकली स्टडी किया जा सके। ओके
नाउ इस समय का जो टाइम पीरियड था वो एक्चुअली टेक्स्ट बेस्ड archaeology थी। Text based archaeology it means ये जो टाइम पीरियड बताया जा रहा है ये time period at least eighteen century nineteen century का है। देखो इस समय क्या था, इस समय टेक्स्ट प्रेजेंट थे हमारे पास। जैसे कि मैंने देखा था, जैसे कि हमने देखा था आज से करीबन पाँच हज़ार साल पहले हिस्टोरिक पीरियड स्टार्ट हो गया था। लोग लिखना जानते थे, बहुत सारे राइटिंग्स डेवलप्ड हो चुकी थी, लोग डिफरेंट डिफरेंट बुक्स लिखते थे, हर चीज़ लिखते थे। ठीक है, जब लिखना डेवलप हो गया तो लोग हर चीज़ लिखने लग गए। ये जो राइटिंग का सिस्टम था ये हर चीज़ों में यूज़ होने लग गया, एक वेराइटी ऑफ चीज़ों में यूज़ होने लग गया। तो उस समय से रिलेटेड बहुत सारे टेक्स्ट हमारे पास प्रेजेंट थी। तो लोग जो archaeology करते थे, मतलब लोग जो ये आर्कियोलॉजिकल मेथड्स यूज़ करते थे ये टेक्स्ट के हेल्प से यूज़ करते थे। ठीक है, ओके नाउ जो प्री हिस्टोरिक archaeology थी उसमें टेक्स्ट का कोई हेल्प नहीं था, मतलब प्री हिस्टोरिक में तो कोई टेक्स्ट ही प्रेजेंट नहीं था, तो हम उससे हेल्प क्या लेते। तो उस समय की जो archaeology थी वो नॉर्मल archaeology थी, डायरेक्ट एक्सकवेशन था, बस खुदाई करो उसके बारे में एग्जामिन करो। ठीक है, बट देखो आज का जो हमारे पास टाइम पीरियड है उस समय archaeology बहुत ही वास्ट हो चुकी है। वास्ट हो चुकी है इट मीन्स archaeology का बहुत सारा सब डिवीजन बन चुका है, archaeology के बहुत सारे ब्रांचेस बन चुके हैं। जैसे कि हमने देखा था न्यूमिस्मेटिक एंड एपिग्राफी, ये भी एक ब्रांच है archaeology का। उसी तरीके से और भी बहुत सारे ब्रांचेस जैसे कि आपका हो गया इन्वायरमेंटल archaeology,
Bio archaeology, geo archaeology and और भी बहुत सारे। नाउ ये तो हो गया ऑल ओवर वर्ल्ड की बातें। अब देखते हैं इंडिया की बातें। इंडिया में archaeology कैसे स्टार्ट हुआ? सेम बिगनिंग था, उसी तरीके से स्टार्ट हुआ। एज ए शौक ये स्टार्ट किया गया था ब्रिटिशर्स के थ्रू, ब्रिटिशर्स से भी पहले के थ्रू ये एज ए शौक स्टार्ट हुआ था। जब कॉलोनियल पीरियड आया तो जो एंटीक्वेरिज्म थे, मतलब जो भी लोग थे जिनको आर्टिफैक्ट से लगाव था, वो इंडिया में भी आकर के यहाँ के बारे में भी देखना चालू किए। आखिर जितनी भी सोसाइटीज़ है उसका कुछ ना कुछ तो पास्ट है, ये सारे एंटीक्वेरिज्म को पता थी। तो उसी तरीके से जो भी इंडिया की जो पास्ट थी उसके बारे में जानने के लिए लोग यहाँ की खुदाई करना चालू किए, यहाँ के जो आर्टिफैक्ट्स थे वो निकालना चालू किए एज ए ट्रेजर हंटिंग शौक के तौर पे। एंड धीरे धीरे ये कब आर्कियोलॉजिकल स्टडी में बदल गया पता नहीं चला। आज के टाइम पीरियड में हमारे पास ए एस आई है, archaeological survey of India. Even colleges में इंडिया, मतलब इंडिया के बहुत सारे कॉलेजेस में, स्कूल्स में हम archaeology के बारे में स्टडी कर रहे हैं। हम क्या है, हम एक कॉलेज के स्टूडेंट हैं, हम भी archaeology पढ़ रहे हैं। तो देख लो ये एक बहुत ही वास्ट टॉपिक बन चुका था ना। अब देखते हैं ये धीरे धीरे कैसे रूल में आया, कि धीरे धीरे कैसे ये रन किया, धीरे धीरे कैसे archaeology आज इतना वास्ट हुई। देखो तो ये एक तरीके के शौक के तौर पे स्टार्ट हुआ था। स्टार्टिंग टाइम पीरियड जो था archaeology का वो टेक्स्ट एडेड archaeology था। जैसे कि मैंने बताया, लोग टेक्स्ट की हेल्प से archaeology यूज़ कर लेते थे, लोग टेक्स्ट की हेल्प से आर्कियोलॉजिकल फाइंड करते थे, एक्सकवेशन करते थे ना। देखो ये जो एग्जाम्पल है टेक्स्ट एडेड archaeology, इसका एग्जाम्पल मैं देता हूँ। जैसे कि चाइनीज़ पिलग्रिम्स आते थे इंडिया में, फॉर एग्जांपल आपके हो गए जुआन जैंग, ठीक है, इंडिया है, इन्होंने अपने यात्रा का एक वृत्तांत लिखा, एक ट्रैवल अकाउंट लिखा, उसमें इन्होंने बहुत सारे जगह के बारे में मेंशन किया। अब नए नए लोगों को जो कि आर्कियोलॉजिकल studies कर रहे हैं, जो कि आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स कर रहे हैं, वो कहाँ से ढूंढना चालू करेंगे, तो वो इसी टेक्स्ट की हेल्प लेते थे, जहाँ पे जो भी एरिया के बारे में मेंशन किया जाता था टेक्स्ट में, ये उनकी खुदाई करते थे एंड वहाँ से आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स लेते थे। तो इस तरीके से टेक्स्ट एडेड archaeology हेल्प करती थी। लेटर ऑन बाद में 1861 में, ठीक है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया बना, ए एस आई इस्टेब्लिश किया गया। इसको इस्टेब्लिश किया सर अलेक्जेंडर कनिंघम ने। सर अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसको इस्टेब्लिश किया। ये इनके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल बने। नाइनटीन सेंचुरी के लेटर टाइम पीरियड में, मतलब बाद के समय में बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हो गए, बहुत सारे एरियाज हो गए, बहुत सारे प्लेसेस हो गए, उसकी खुदाई की गई, उसको एग्जामिन किया गया, उसको स्टडी किया गया, ठीक है। अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी जो था, इसमें करीबन 1904 ये जो टाइम पीरियड है, ये जो ईयर है, इसमें ancient monuments preservation act pass किया गया। इसके थ्रू आखिर ये एक्ट पास क्यों किया गया? ताकि जो एंशिएंट इंडियन मॉन्यूमेंट्स है उसको प्रिजर्व किया जा सके। देखो, भारत को सोने की चिड़िया ऐसे ही नहीं कहा जाता था, ये बहुत ही बहुत ही वास्ट कंट्री था जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट थी, मतलब ये हीरे जवाहरातों से और एंशिएंट चीज़ों से भरा पड़ा था। इसीलिए इस जगह की जो भी एंशिएंट इंडियन मॉन्यूमेंट्स है उसको प्रिजर्व करने के लिए ancient monument preservation act pass किया गया 1904 में। ओके, इसके बाद जो एएसआई था, ये जो एएसआई कम्युनिटी थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इन्होंने बहुत सारे एक्सप्लोरेशंस किए, बहुत सारे एक्सकेवेशंस किए इंडियन सब कंटिनेंट के ऊपर। एंड इनको लीड कौन कर रहा था? Sir John Marshall and sir Mortimer Wheeler. देखो सर जॉन मार्शल ये डायरेक्टर जनरल थे archaeological survey of India and जो इनका टाइम पीरियड था वो 1902 से लेकर के 1928 तक का था। एंड जो सर मॉर्टिमर व्हीलर थे वो एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट थे। इन दोनों के अंडर में बहुत सारे एक्सकेवेशंस हुए, बहुत सारे एक्सप्लोरेशंस हुए इंडियन सब कंटिनेंट के ऊपर। इंडिपेंडेंस के बाद ये जो काम, ये जो एएसआई का जो भी ये मेथड था, जो भी सिस्टम था, ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंड हुआ all over the India. Same time में archaeology की बहुत सारी डिसिप्लिन्स बनी, बहुत सारे डिविजन्स हुए, इसमें बहुत सारे ब्रांचेस बने, जैसे कि हमने देखा था न्यूमिस्मेटिक, एपिग्राफी, जियो archaeology, इस तरीके से बहुत सारे ब्रांचेस बने। इन सारे ब्रांचेस को डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में पढ़ाने, मतलब इन सारे ब्रांचेस की स्टडी होने लगी डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में। आज के डेट में ये जो एएसआई है ये बहुत ही वास्ट इंस्टीट्यूशन बन चुका है, ठीक है। इवन हमारे पास आज के डेट में स्टेट आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट भी है, एकेडमिक इंस्टीट्यूशन भी है, जैसे कि आपका हो गया डेक्कन कॉलेज, एंड बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसे भी है जो कि archaeology को पढ़ाती है एंड इवन एक्सकेवेशन भी कंडक्ट करवाती है। लोग खुदाइयाँ करते हैं एंड लोग आर्टिफैक्ट, आर्टिफैक्ट्स को निकालते हैं, उसकी स्टडी करते हैं एंड उसको archaeology को कम्प्लीटली स्टडी भी करते हैं। ओके, तो ये था हमारा archaeology की हिस्ट्री।
ओके, अब देखते हैं archaeological sites and what they are made up of. तो देखो archaeological sites आखिर होता क्या चीज़ है। हम लोग archaeological sites का वर्ड सुनते हैं, archaeological sites के बारे में पढ़ रहे हैं, बस हम लोग को इसका डेफिनेशन समझ नहीं आ रहा। ये archaeological sites मतलब आखिर होता क्या। अगर आप हिंदी में इस टर्म को समझोगे तो इसका मतलब होता है पुरातात्विक स्थल। अगर आप इसका डेफिनेशन जानने की कोशिश करोगे तो इसका डेफिनेशन ये है कि देखो archaeological sites है तो एक प्लेस, कोई भी प्लेस, कोई भी प्लेस वो हो सकता है, आप ऑल ओवर कंट्री ले लो, ऑल ओवर द वर्ल्ड ले लो, कोई भी प्लेस हो सकता है। बट वो प्लेस कैसा होना चाहिए, वहाँ पे आपको पास्ट एक्टिविटी की कुछ एविडेंसेस मिले। मतलब पास्ट में, हमारे पुराने टाइम में, अब अभी से लेकर के पास्ट में आप चले जाओ, उस समय ह्यूमंस जो भी एक्टिविटीज़ किए हैं, या फिर ह्यूमंस के आप अर्ली ह्यूमंस पे बोल सकते हो, उस समय जो भी एक्टिविटीज़ किए हैं उसका कुछ भी एविडेंस वहाँ से मिले ताकि हम अपनी हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने में हेल्पफुल हो सके, तो हम उसको बोलेंगे archaeological sites. ये archaeological sites आपका आ, कोई भी खंडर हो सकता है, ज़मीन के अंदर आ, बसी हुई कोई भी ध-, आ, बोल सकते हो आप, कोई भी शहर हो सकता है, या फिर कोई भी ऐसा मॉन्यूमेंट्स, कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर, कुछ भी हो सकता है, वो आपका archaeological sites माना जाएगा। ओके, अब देखो, अब, अब दूसरा चीज़ क्या है कि आखिर ये बनते किस चीज़ से, what they are made up of. तो हम इसको भी देखेंगे कि आखिर ये बनते कैसे, क्या चीज़ से बनते ये। नाउ यहाँ पे दो टर्म दिया गया है, पहला है आर्टिफैक्ट्स एंड दूसरा है इकोफैक्ट्स। देखो इस दोनों टर्म का मतलब ना वस्तुएं होती है, चीज़ें। डिफरेंस कहाँ आ जाता है इस दोनों में? आर्टिफैक्ट्स क्या होता है एक्चुअली? आर्टिफैक्ट्स होता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि किसी पर्सन के द्वारा बनाया गया हो, किसी ह्यूमन के द्वारा बनाया गया हो, किसी भी लिविंग थिंग्स के द्वारा बनाया गया हो, ठीक है। एंड द इकोफैक्ट्स होता है आपका नेचुरल चीज़ें,
जो कि खुद से बन जाती है, ठीक है। मतलब आ, कोई भी चीज़ हो सकती है जो खुद से बन जा बन सकती है, जिसको कि ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा मॉडिफाइड नहीं किया जा सकता, ह्यूमन एक्टिविटी के द्वारा मॉडिफाइड या फिर उसको नहीं बनाया जा सकता। देखो archaeology में जो होता है, मतलब archaeology में हम करते क्या, हम स्टडी करते हैं आर्टिफैक्ट्स को, इकोफैक्ट्स को। स्टडी हम क्या चीज़ करते हैं, देखो अगर कोई भी archaeological sites हमें मिलेगी, कोई भी ऐसी जगह मिलेगी जहाँ पे पास्ट में कुछ हुआ होगा, पास्ट में ह्यूमंस कुछ किए होंगे, जैसे कि आप एग्जांपल में ले लो Harappa, Indus valley civilisation, Dholavira ले लो, भीमबेटका, भीमबेटका केव पेंटिंग्स के लिए बहुत फेमस है। वहाँ पे जो अर्ली ह्यूमंस थे या फिर बोल सकते हो पास्ट के जो ह्यूमंस थे, उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर केव पेंटिंग्स बनाई है, ठीक है, रॉक पे पेंटिंग्स बनाई है उन्होंने। तो बोल सकते हो ये सारी जो एक्टिविटीज़ है। अब देखो archaeology में होता क्या है, हम इसी सारी एक्टिविटीज़ को स्टडी करते हैं। जो भी आर्टिफैक्ट्स हमें मिलते हैं archaeological sites में, जो भी चीज़ें हमें मिलती है, देखो कुछ चीज़ें हमें मिलती है, हम उसको ईजिली हम उसको स्टडी कर पाते हैं, तो वो हमारे क्या हो जाता है, आर्टिफैक्ट्स हो जाता है, पोर्टेबल होता है, हम उसको इधर से उधर लेके जा सकते हैं, एंड ये ह्यूमंस के द्वारा बनाया होता है। तो इसकी स्टडी पे ही archaeology पूरी बेस्ड है। मतलब जो भी archaeological sites में हमें चीज़ें मिलती है, archaeological sites की स्टडी को तो हम archaeology बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो, जो भी आर्टिफैक्ट्स है इसको स्टडी करेंगे तो हमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलती है इससे, कि ये कितना इंपॉर्टेंट था, या फिर ये किस तरीके से बनाया गया है, कौन सा मटेरियल इसमें यूज़ हुआ है, कौन सी टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ हुई है, एंड इस ऑब्जेक्ट का यूज़ क्या था उस टाइम पीरियड में। फॉर एग्जांपल एक स्ट्रक्चर ले लो आप, ठीक है, कोई भी मूर्ति है तो ये किस चीज़ से बनी, जैसे कि पहले के टाइम में टेराकोटा यूज़ किया जाता था, ठीक है, लोग टेराकोटा के सामान बनाते थे, लोग खेलने के लिए सामान बनाते थे, लोग ज्वेलरीज बनाते थे। तो हम देखेंगे अगर हमें कोई भी ऑब्जेक्ट मिला है तो इसका यूज़ क्या था, ये किस चीज़ से बनी थी, इसको बनाने में कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी, कौन सा रॉ मटेरियल यूज़ हुआ था, किस तरीके से ये बना था, हर चीज़ का इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाता है, हम हर चीज़ को स्टडी कर लेते हैं। ओके, नाउ अगर वही चीज़ हम देखिए इकोफैक्ट्स को, तो इकोफैक्ट्स में हमें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी। इकोफैक्ट्स में हमें मिलेगी एनिमल बोन्स, मतलब जो पुराने जानवर थे जो मर गए थे उनकी हड्डियाँ हमें मिल सकती है, जो पौधे थे पुराने टाइम में उनका कुछ अवशेष हमें मिल सकता है, रिमेन्स हमें मिल सकती है, पुरानी मिट्टी, सेडिमेंट्स वगैरह हो सके, फिर आपका हो सके बीज वगैरह जो एंशिएंट टाइम में था, जो एंशिएंट टाइम में प्रेजेंट था, फिर शेल्स वगैरह हो सके, फॉसिल्स वगैरह पुराने जानवर के जो मरे हुए जो रॉक में प्रेजेंट हो जाते हैं उनके अवशेष जो बच जाते हैं, फॉसिल्स वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हमें इकोफैक्ट्स में मिल सकती है। हम इस सब चीज़ को स्टडी करके हम क्या समझते हैं, अगर इकोफैक्ट को हम स्टडी करेंगे, जैसे कि आर्टिफैक्ट्स को हम स्टडी किए तो हम क्या समझे कि वो किस ऑब्जेक्ट से बना है, किस मटेरियल से बना है, उसका यूज़ क्या होता होगा। उसी तरीके से अगर हम इकोफैक्ट को स्टडी करेंगे तो हम क्या समझेंगे, इकोफैक्ट को स्टडी करेंगे तो हम समझेंगे कि उस समय का इन्वायरमेंट कैसा था, उस समय के जो लोग थे वो कैसे इन्वायरमेंट में सर्वाइव करते थे, क्या खाना खाते थे, क्या पहनते थे, क्लाइमेट कैसा था, किस तरीके से वो क्लाइमेट में सर्वाइव कर पाते थे, ये सारी चीज़ें हम इकोफैक्ट से समझेंगे। तो आप समझ गए आर्टिफैक्ट्स एंड इकोफैक्ट्स का मतलब। ओके, नाउ तो जो नेक्स्ट है वो है आपका आर्कियोलॉजिकल साइट। तो जैसे कि मैंने बताया आर्कियोलॉजिकल साइट क्या होता है, एंशिएंट टाइम में जो भी चीज़ें हुई है, जिस भी एरिया में हुई है, प्रेजेंट डे में हमें जहाँ भी उसका एविडेंसेस मिलेगा वो हमारा एक आर्कियोलॉजिकल साइट कहलाएगा।
मतलब कोई भी प्लेस मिला हमें, जैसे कि आप एग्जांपल ले लो, आप भीमबेटका का एग्जांपल ले लो, ये एमपी में एक जगह है भीमबेटका। हमें यहाँ पे देखने को मिला कि यहाँ पे बहुत सारे सुंदर सुंदर केव पेंटिंग्स बनाए गए थे, बहुत सारे अच्छे तरीके से यहाँ पे केव पेंटिंग्स बनाए गए थे। उस पेंटिंग्स में बहुत सारी चीज़ों के बारे में मेंशन किया गया था, इंसान से लेकर के जानवर तक के बारे में मेंशन किया गया था। तो ये हमारा एक आर्कियोलॉजिकल साइट है, क्योंकि यहाँ पे हमें एंशिएंट टाइम के बारे में कुछ चीज़ें पता चले कि एंशिएंट टाइम में लोगों को पेंटिंग्स करने आते थे, एंशिएंट टाइम में लोगों को जानवरों के बारे में पता था, एंशिएंट टाइम में लोगों को इंसानों के बारे में पता था, एंशिएंट टाइम के लोग कलर्स कैसे लाते थे, पेंटिंग्स है तो उसमें कलर्स भी ऑब्वियसली डाले थे। तो ये सारी चीज़ें आखिर आई कहाँ से, ये सारी चीज़ें आखिर बनी कहाँ से, ये सारी चीज़ की इन्फॉर्मेशन हमें कहाँ मिलती है, archaeological sites में मिलती है। ये archaeological sites आपके कहीं भी हो सकती है, जहाँ भी हिस्ट्री में पास्ट में जहाँ भी कोई भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ हुई है, जहाँ पे हमें कोई भी एविडेंसेस मिल सकते हैं ह्यूमन एक्टिविटीज़ के बारे में पास्ट से रिलेटेड, वो हमारा आर्कियोलॉजिकल साइट होता है। देखो पास्ट में ना बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, थोड़ी मोड़ी चीज़ें नहीं हुई है, बहुत अभी से करीबन तीन मिलियन साल पहले की बात की जा रही है। मतलब सोच रहे हो इन तीन मिलियन सालों में बहुत सारी चीज़ें हो चुकी है। जैसे कि आप एग्जांपल ले लो केव पेंटिंग, सबसे फेमस एग्जांपल, मतलब केव पेंटिंग्स तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, साथ साथ पिरामिड्स तक बन गया, इजिप्ट के पिरामिड्स भी बन गए। वो कैसे बना आखिर, इसका तो अभी तक रहस्य हमें पता ही नहीं चल पा रहा। आर्कियोलॉजिस्ट बहुत ढूंढने की कोशिश करे बट स्टिल ये अभी भी अननोन है। लेकिन पिरामिड्स को हम देख सकते हैं, इजिप्ट में पिरामिड्स जीता जाता एग्जाम्पल है पास्ट में हुई चीज़ों के बारे में। जैसे कि सिटीज़ डेवलप्ड हो गए थे पास्ट में, मोहनजोदाड़ो हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, धोलावीरा हो गया, सिटीज़ भी पास में बन चुके थे। हंटर गैदर से लेकर के लोग ट्रेडिंग करने लग गए थे, मतलब पहले लोग शिकार करते थे, फिर लोग ट्रेडिंग पे भी आ गए थे, लोग ट्रेड करते थे एक जगह से दूसरी जगह। तो समझ रहे हो पास में बहुत सारी चीज़ें हुई है। तो ये चीज़ें कहीं तो हुई होगी, आसमान में तो नहीं होगी, धरती पर ही कहीं ना हुई होगी। तो आज के डेट में वो सारी चीज़ें प्रेजेंट कहीं ना कहीं तो होगी, शायद वो ज़मीन के अंदर हो, शायद वो समंदर के अंदर हो, चाहे वो चट्टानों से ढक चुके हों। तो यही सारी जगह को लोग ढूंढते हैं एंड यही सारी जगह archaeological sites कहलाती है, जहाँ पे हमें पास्ट से रिलेटेड कोई भी एविडेंसेस मिले जिसके थ्रू हम अपनी हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने में हेल्पफुल हो सके, जिसके थ्रू हम अपनी हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट कर सके। ओके नाउ तो देखो सबसे पहला, जैसे अगर आप archaeology में देखो तो archaeology में सबसे पहला काम क्या होता है, archaeological sites को ढूंढना। क्योंकि जब तक हम archaeological sites नहीं ढूंढेंगे, आर्कियोलॉजिस्ट किस बेसिस पे हमें अपने पास्ट के बारे में बताएंगे। archaeological sites ढूंढेंगे, फिर उसकी स्टडी की जाएगी, तभी तो आर्कियोलॉजिस्ट कोई भी कंक्लूजन दे पाएंगे पास्ट के बारे में। तो ये सबसे प्राइमरी टास्क होता है आर्कियोलॉजिकल साइट को ढूंढना। ना अब ये क्वेश्चन आता है कि ये archaeological sites बनता कैसे है, ये फॉर्म कैसे होता है, या फिर अगर किसी अदर टर्म में बोले तो ये आखिर उस कंडीशन में पहुंचते कैसे हैं जिसमें आर्कियोलॉजिस्ट इन्हें ढूंढते हैं, इन्हें डिस्कवर करते हैं। देखो जो भी archaeological sites हमें मिलेगा, कभी भी मिलेगा, वो हमें एक ऐसे कंडीशन में मिलेगा जहाँ पे वो धूल मिट्टी से भरा होगा, जहाँ पे वो किसी चीज़ से दबा होगा, जहाँ फॉर एग्जांपल समंदर के नीचे मिल सकता है, है ना, आप ज़मीन के नीचे मिल सकता है वो चीज़ हमें। तो ये जो archaeological sites होती है आखिर उस कंडीशन में पहुँचते कैसे जिसमें आर्कियोलॉजिस्ट इन्हें डिस्कवर करते हैं। तो देखो ये दो कंडीशन आखिर होता है। पहला कंडीशन कल्चरल एंड नेचुरल। देखो कल्चरल कंडीशन में आखिर होता है कैसे, ये दोनों आपके फॉर्मेशन प्रोसेसेस हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लो कोई शहर बसा, ठीक है, किसी भी एरिया में कोई शहर बसा, वहाँ लोग रहना चालू किए, वहाँ लोग खुद से आर्टिफैक्ट्स बनाना चालू किए, उसका यूज़ करना चालू किए, वहाँ पे घरें बनाना चालू किए, फिर उसे छोड़ के चले गए, या फिर गड्ढे बनाना चालू किए वहाँ पे गार्बेज डालने के लिए, ठीक है। कोई चीज़ों को अगर वो छोड़ते गए छोड़ते गए, या फिर एक्सीडेंटली कोई चीज़ वहाँ पे हो गया, उसे उस कारण से वहाँ पे किसी चीज़ की क्षति हो गई, तो उस तरीके से वो जो एक रहने का जगह था वो क्या बन गया, एक खंडर टाइप का बन गया, जो कि आज के डेट में archaeological sites आप उसको बोल सकते हो, वहाँ पे हमें कुछ एविडेंसेस मिल सकते हैं। एंड जो सेकेंड चीज़ है वो हमारा नेचुरल तरीका। नेचुरल तरीका क्या, बाढ़ के कारण वो जगह ख़राब हो गया, या फिर, अ, रेत के कारण वो जगह ढक गया। फॉर एग्जाम्पल ये आपका एक घर है, ठीक है, आप इसमें रहते हो, बहुत खूबसूरत दिख रहा है। आप अगर 50 साल के बाद वापस आओगे इस एरिया को देखने के लिए तो एक बंजर बन जाएगा, वहाँ पे कुछ भी नहीं बचेगा धूल मिट्टी के अलावा। तो उसी तरीके से नेचुरल तरीके से कुछ होता है, जैसे कि हवा, पानी या फिर कोई भी एनिमल एक्टिविटीज़, जानवरों के कारण हो गया, या फिर फॉर एग्जांपल मान लो है ना, बहुत तेज़ आंधी आएगी, बहुत तेज़ सूरज की रोशनी पड़ेगी, बहुत हवा आएगी, या फिर पानी के कारण ये जो जगह होती है क्या धीरे धीरे ख़राब होने लगती है, या फिर कई बार ये क्या समंदर के अंदर ढक जाती है, कई बार ये ज़मीन के अंदर ढक जाती है। तो ये सारे नेचुरल इवेंट्स हैं जिसके द्वारा archaeological sites बनते हैं ना। ये जो नेचुरल फॉर्मेशन है ये एक तरीके का ना एजेंट के तौर पे भी हेल्प करता है। एजेंट के तौर पे हेल्प करता है, इट मीन्स कि ये इसका एक गुड प्रॉपर्टी ये भी है कि देखो इसके नीचे या फिर ये नेचुरल फॉर्मेशन के कारण बहुत सारे archaeological sites प्रिजर्व भी रहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे पोम्पेई शहर के बारे में दिया गया। इटली का जो पोम्पेई शहर था, ठीक है, जब वो बसा था एंड जब उसको बाद में ढूंढा गया, जब उसकी स्टडी की गई तो वो हमें वैसा ही मिला। इसका रीज़न क्या था? इसका रीज़न था माउंट वेसुवियस। माउंट वेसुवियस 79 CE में इरप्ट हुआ, है ना, वो उसकी ज्वालामुखी फटी एंड उसमें से जो राख निकला वो पूरे पोम्पेई शहर को ढक दिया था, जिसके कारण से जो पोम्पेई शहर था वो उस राख के नीचे प्रिजर्व रहा। एंड जब आर्कियोलॉजिस्ट इन्हें ढूंढे तो वो इसको इस अच्छे से स्टडी कर पाए, इस जगह को अच्छे से स्टडी करने में उन्हें हेल्प मिली।
बताया जा रहा है कि जो एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशंस होते हैं या फिर एक्सट्रीम ड्राई कंडीशंस होते हैं, वहाँ पे भी जो नेचुरल चीज़ें होती है वो प्रिजर्व रह सकती है। यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है ममीज़ का। देखो ममीज़ क्या होती है, ममीज़ एक्चुअली इंसान की बॉडी ही होती है। जो इंसान मर जाते हैं उनकी बॉडी को ममीज़ बनाया जाता है, उनकी बॉडी को कवर करके, ताकि वो हज़ारों लाखों साल तक प्रिजर्व रखे। ऐसा मानना, माना जाता था ममीज़ के टाइम में इजिप्ट में कि जो लोग होते थे वहाँ के, अगर वो मर जाते तो फिर वो दूसरी दुनिया में चले जाते हैं, ठीक है, एंड वहाँ वो फिर ज़िंदा रहते हैं, तो इसीलिए वो ममीज़ बनाते थे। बट उनका ये मान्यता हमारे लिए बहुत हेल्पफुल साबित हुआ, क्योंकि वो ममीज़ आज हमारी स्टडीज़ में बहुत काम आ रही है।
आज जो भी आर्कियोलॉजिकल, आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वो उन मम्मी को स्टडी कर पा रहे हैं एंड हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया मम्मीज़ का कि मम्मीज़ भी इजिप्टियन पिरामिड्स में बहुत समय से प्रिजर्व्ड है। ओके, नाउ यहाँ पे और चीज़ें बताई जा रही है उसी तरीके से जो एंडी पेरू की जो मम्मीज़ है, पेरू में जो माचू पिचू है उसकी जो मम्मीज़ है वो भी ऐसी प्रिजर्व्ड है। एंड जो वेटलैंड एरियाज़ होते हैं, जो कि वेटलैंड मार्शेज एरियाज़ होते हैं, थोड़ी नमी, अ, दलदली वाली जगह, ठीक है, जो थोड़ी गीली होती है, वहाँ पे भी बहुत सारे जो वुड वगैरह होते हैं या फिर plant produce, organic material specially, वो भी प्रिजर्व रहते हैं बहुत समय तक। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है स्टार कार का, ठीक है। स्टार कार एक्चुअली ब्रिटेन में एक जगह है जो कि मेसोलिथिक आर्कियोलॉजिकल साइट उसको बोला जाता है। वहाँ पे मेसोलिथिक एज से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, वहाँ पे बहुत सारे आर्टिफैक्ट उससे रिलेटेड आपको देखने को मिलेंगे। तो ये एक आर्कियोलॉजिकल साइट है स्टार का, जो कि एक्चुअली में एक वेटलैंड मार्शी एरिया है। नाउ जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट कंडीशन होते हैं, जहाँ पे कि वार्म टेम्परेचर होता है, वहाँ पे जो ये सब जो आर्टिफैक्ट्स होता है वो प्रिजर्व रह नहीं पाते, ठीक है। जहाँ पे ह्यूमिड ज़्यादा होती है, नमी ज़्यादा होती है, जहाँ पे रेनी क्लाइमेट होता है, जहाँ की मिट्टी थोड़ी सी एसिडिक होती है, जहाँ पे कीड़े मकोड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं, फिर प्लांट वगैरह बहुत जल्दी उग जाते हैं, तो वो सारे जो एरिया होते हैं ना, वहाँ पे आर्टिफैक्ट ज़्यादा प्रिजर्व रह नहीं पाता, ठीक है। ना यहाँ पे दो एग्जाम्पल दिए गए हैं। पहला एग्जाम्पल क्या है, कालीबंगन का एग्जाम्पल है, जो कि राजस्थान में ये एक आर्कियोलॉजिकल साइट है। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, एक आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन। यहाँ पे खुदाई हो रही है, एक्चुअली एक्सकेवेशन हो रहा है, कुछ लोग हैं यहाँ पे प्रेजेंट हैं, देखो यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं, यहाँ पे एक्सकेवेशन कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, इन सारी चीज़ों को देख रहे हैं। तो ये दो एग्जाम्पल यहाँ पे दिए गए हैं। सो गाइस, यहाँ पे इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन खत्म होता है। हमारा जो फर्स्ट पार्ट है इस सेकेंड चैप्टर का, हिस्ट्री का, ये यहाँ पे ख़त्म होता है। आपको इससे आगे के वीडियोस आपको मिल जाएंगे मेरे चैनल पे। तो अगर आपको वीडियो का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा तो do like and share and subscribe to my channel. Okay, thank you guys.